अपने घमंड में चूर हार्दिक पांड्या ने चेन्नई के खिलाफ हरा दिया mumbai indians को जीता हुआ मैच। rohit sharma की एक बात न मानी, अपने गलत फैसलों ने तोड़ दिया हार्दिक पांड्या का घमंड, खुद बने हार के गुनहगार। माही भाई ने आखिरी ओवर में लगाए ऐसे छक्के पूरे आईपीएल नहीं बोलेंगे हार्दिक पांड्या। रखी रह गई हार्दिक पांड्या की अकड़, गेंदबाजी के तीन ओवर में लुटाए तैंतालीस रन तो बल्लेबाजी में बनाए छह बॉल पर सिर्फ दो रन। rohit sharma का देता कोई साथ तो मुंबई ने जीत जाता मैच, आखिरी ओवर तक लड़ते रहे rohit sharma. जी दोस्तों, mumbai indians को चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ 20 रन से हार का सामना करना पड़ा। हार के गुनहगार खुद कप्तान हार्दिक पांड्या बने, जिन्होंने बल्लेबाजी के साथ साथ गेंदबाजी के कुछ ऐसे गलत फैसले लिए जिन्होंने mumbai indians को मैच हरा दिया। दरअसल बीसवें ओवर में जब माही भाई बल्लेबाजी करने आए तो माही भाई ने हार्दिक पांड्या के बीसवें ओवर में तीन लगातार छक्के और दो रन के साथ चार गेंदों पर बीस रन बना डाले। हार्दिक पांड्या का यह फैसला उनके खुद पर ही भारी पड़ गया, क्योंकि mumbai indians के पास जसप्रीत बुमराह को छोड़कर सभी गेंदबाज उपलब्ध थे, लेकिन हार्दिक पांड्या ने किसी को भी ओवर न देकर खुद ने ही बीसवां ओवर कराया और यही ओवर mumbai indians की हार का सबसे बड़ा कारण बना। अगर हार्दिक पांड्या बीसवें ओवर में दस रन भी लुटाते तो mumbai indians जीत जाता यह बड़ा मुकाबला। लेकिन एम एस धोनी ने जिस अंदाज में ताबड़तोड़ छक्के लगाए वो काफी देखने लायक थे। हार्दिक पांड्या इसे पूरे आईपीएल भर नहीं बोलने वाले हैं। जबकि mumbai indians की दूसरी बड़ी गलती, जहां rohit sharma एक छोर पर काफी शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे तो वह दूसरे छोर पर कोई भी बल्लेबाज उनका साथ नहीं निभा पाया। जब हार्दिक पांड्या बल्लेबाजी करने आए थे तो ऐसा लग रहा था कि mumbai indians ये बड़ा मुकाबला जीत सकती है, लेकिन हार्दिक पांड्या पूरे छह बॉल पर सिर्फ दो रन बनाकर आउट हो गए और mumbai indians की हार वहां से तय हो चुकी थी, क्योंकि एक छोर पर तो rohit sharma काफी शानदार बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन दूसरे छोर पर कोई साथ देने वाला नहीं था। ऐसे में हार्दिक पांड्या को अपनी गलती भुलाकर आगे के मुकाबलों में अच्छा प्रदर्शन करना होगा और mumbai indians को आगे के बड़े मुकाबले में जीत का योगदान देना होगा।